Hi friends, welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोग के लिए लेके आई हूँ समर स्पेशल mango और banana custard, जो बहुत ही इजी तरीके से बताऊँगी और बहुत ही यम्मी लगता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे तीन केला है, एक आम है, ड्राई फ्रूट है, custard powder, एक के जी दूध, एक कटोरी चीनी है। और यहाँ पे आम का पल्प मैंने निकाल लिया है, बस एक आम यूज़ किया है मैंने। और यहाँ पे देख सकते हैं पल्प निकल गया है। और फिर यहाँ पे कढ़ाई रखे हैं गरम होने के लिए और गरम हो चुका है। और इसमें मैं दूध डाल दूँगी। मैं यहाँ पे एक के जी दूध यूज़ की हूँ, आप कोई भी दूध यूज़ कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। और एक के जी दूध मैं यहाँ पे ली हूँ। और अच्छे से दूध यहाँ पे खौल चुका है। और यहाँ पे दो चम्मच custard powder लेंगे और ठंडा दूध से मिक्स करेंगे। गरम दूध बिल्कुल यूज़ नहीं करना है, नहीं तो लम्स आ जाते हैं। अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। और यहाँ पे दूध खौल गया है तो यहाँ पे हम एक कटोरी चीनी ऐड कर देंगे और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और दूध देख सकते हैं ऊपर तक था और यहाँ पे दूध खौल के अच्छे से पक चुका है। तो फिर मैंने चीनी ऐड किया और यहाँ पे जो मैंने कस्टर्ड का घोल बनाया था वो ऐड करूँगी थोड़ा थोड़ा करके और चलाते रहूँगी, एक साथ नहीं डालना है। और यहाँ पे पूरा डाल दिया है मैंने और देख सकते थे चलाते रहेंगे। और यहाँ पे ड्राई फ्रूट है, mango पल्प है और तीन केला है, उसको छोटा छोटा कट कर लिया है। और यहाँ पे देख सकते हैं दूध अच्छे से खोल गया है तो उसमें कुछ ड्राई फ्रूट मैंने ऐड कर दिया और चलाते रहेंगे कंटिन्यू। और अब देखिए गाढ़ा होना शुरू हो गया है custard powder जो है। और इसको ठंडा होने के लिए हम रख दिए हैं। और यहाँ पे ठंडा हो चुका है तो फिर एक बाउल में हम निकाल लेंगे। ठंडा होने के बाद ही इसमें हम mango पल्प ऐड करेंगे। और यहाँ पे ठंडा हो चुका है तब हमने mango पल्प यूज़ किया है और अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और फिर केला ऐड कर देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे।
और गर्मियों में तो कस्टर्ड बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और अभी तो आम का सीज़न है तो आप लोग ट्राई करिए एक बार इस तरीके से। और अभी देखिए सर्व करने के लिए बिल्कुल ही रेडी है कस्टर्ड। तो हम यहाँ पे सर्व करेंगे। और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट से हम डेकोरेट कर देंगे। काजू, किशमिश, जो भी आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो। और मैंने यहाँ पे चेरी लिया है, चेरी से डेकोरेट कर रही हूँ। देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा यम्मी लग रहा है। अगर अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। और मैं अच्छे अच्छे वीडियो लाते रहूँगी आप लोग के लिए। Thanks for watching.